इन दिनों पुलिस के द्वारा वारंटियों की धरपकड़ का अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान से जहां अपराधियों पर अंकुश लग रहा है, वहीं पुलिस इसका दुरुपयोग भी करने लगी है। ताजा मामला गोविंदगढ़ थाना क्षेत्र के सामने आया है, जहां सतना जिले के सिविल लाइन पुलिस पहुंची और घर में जमकर उत्पात मचाया है। पुलिस ने एक वृद्ध और एक युवक को पकड़ कर ले गई और अमानवीय ढंग से मारपीट करते हुए गंभीर चोट पहुंचाई है। पीड़ितों ने बताया कि उन्हें कई जगह ले जाकर घुमाया गया और फरार आरोपियों पर पतासाजी करने की बात कही जा रही थी। इतना ही नहीं, आधा दर्जन पहुंचे पुलिसकर्मियों ने घर में रखे तीस हजार रुपए भी उठाकर ले गए। पुलिस को इतना भी तरस नहीं आया कि जब वृद्ध को सतना में छोड़ा तो उसके पास किराए भाड़े का पैसा नहीं था। वह किसी तरह से घर पहुंचा और परिजनों को सूचना दी, जिसके बाद घायल को उपचार के लिए अस्पताल पहुंचाया गया। चिकित्सकों ने बताया कि वृद्ध के शरीर में गंभीर चोट लगी है। कान और पेट में चोट होने के चलते वृद्ध की हालत गंभीर है। पीड़ित उपचार कराने के बाद एडीजी केपी वेंकटेश्वर राव के पास पहुंचा और आप बीती सुनाया। पीड़ित ने बताया कि वह गोविंदगढ़ थाना भी शिकायत करने पहुंचा था, लेकिन गोविंदगढ़ पुलिस उसे डांट डपट कर भगा दिया। वहीं सतना जिले में सिविल लाइन थाने में पदस्थ सब इंस्पेक्टर साधना और उनके पांच अन्य सहयोगियों पर मारपीट कर तीस हजार रुपए छीनने का आरोप लगाया है। दरअसल पीड़ित परिवार के ऊपर पॉक्सो एक्ट की धारा के तहत मामला दर्ज हुआ है, जिसमें एक युवक को गिरफ्तार किया गया है, जबकि उसमें दो अन्य सह आरोपी हैं जो वर्तमान में फरार हैं। उन्हीं की गिरफ्तारी के लिए सतना पुलिस बांसा गांव पहुंची थी और फरार आरोपियों के परिजनों के साथ अपहरण कर मारपीट करते हुए प्रयागराज ले गई और हालत गंभीर होने पर छोड़ दिया है। आइए सुनाते हैं पीड़ितों का पूरा मामले में क्या कहना है।
आप आईजी ऑफिस गए थे, क्या मामला, किस लिए गए थे?
मामला ये था कि हमको सतना की सिविल लाइन सिटी कोतवाली की पुलिस आके दस बजे रात हमको मारपीट किया। हमारे घर पे बहुत बेरहमी से मारा, लिटा के सब तरह से मारा और हमारे घर से पाँच मोबाइलें जमा कर लिया और इसके बाद हमारे घर से तीस हज़ार रुपये ले गई।
अच्छा, ये बताइए पुलिस क्यों मारा, इसकी क्या वजह थी?
इसकी वजह ये थी कि हम मुलजिम नहीं हैं, मुलजिम दूसरा कोई है। जासूसी में मतलब पता लगाने हमारे पास आई थी। हैं, मारने पीटने के बाद यहाँ से ले गई, कहाँ ले गई? रामनगर ले गई, रामनगर मिरगौती ले गई, मिरगौती से रामनगर में हैं एक आदमी को हमारे छोड़ दिया, भतीजा को। वो हमको ले गई इलाहाबाद, इलाहाबाद घुमाते रही, गोस्वामी ओस्वामी पूरा हमको घुमा दिया। घुमा के ले जा के हमको सोहावल में रात में छोड़ा। हम ट्रक वालों से पैसा मांग के पाँच पाँच रुपए दस दस रुपए मांग के मैं आया अपने घर।
तो क्या पुलिस जो आपके घर पर आई थी, कौन सी बात को पता लगाने आई थी, किस बात को?
प, पता लगाने आई थी जो वहाँ जो जिनके नाम केस हुआ है उनको पता लगाने आई थी कि शायद यहाँ पर उन लोग हों। और वो हमारा भाई है, उससे मुझसे कोई ताल्लुकात नहीं। आज पच्चीस साल से जब से मेरे पिताजी ख़त्म हो चुके, आना जाना मेरा कोई संबंध नहीं है। इसलिए पुलिस आई थी कि हो सकता है इसके भाई रहता है तो भाई के पास शायद हो।
ये बताइए कि आपको भी पुलिस ने मारा है?
जी सर।
कहाँ मार, किस लिए मारा है, क्यों मारा है, पूरा डिटेल बताइए।
सर वो मुजरिम है कोई फरार है उनको पकड़ने के लिए आई थी। वो मुजरिम हमारे घर में नहीं मिले हमको भी पंद्रह सोलह डंडा मारी और चाचा जी को भी हमारे मारी उनको ज़्यादा मारी।
अच्छा, ये जो विवाद हुआ है किस बात को लेकर हुआ है?
ये छिहत्तर का कोई है पास्को का केस है।
अच्छा, तो आपको चोट कहाँ कहाँ लगी है?
यहीं मारा सर हमारे पीठ में और गला में।
तो आईजी साहब ने कुछ बोला इस बात को लेकर?
जी कल गए थे तो आई आई आज आई जी साहब ने बोला कार्रवाई की जाएगी।